पूरोब मंत्री जीयस बाली ने एक वार फिर केंदर की मोधी सरकार और परदेश सरकार को आड़े हातों लिया है कांगडा में जीयस बाली ने कहा कि केंदर और हिमाचल सरकार असमबैदन शिल होती जा रही है देश और विदेश की जनता की बाबनाओं को नहीं देखा जा रहा देश में अगर किसी बात का बिरोध हो रहा है तो सरकार उस बिरोध पर चर्चा करने को तयार नहीं है आज तक देश में किसी भी समान की सोटिस्ट होती थी तो सरकारें ब्यपारियों के गोदामों में चापे मारती थी ऐसे में ब्यपारियों को डर रहता था कि अगर ब्यपारी आवशक बस्तूँ की काला बाजारी करेगा तो सरकार उनके गोदामों में चापे मारेगी लेकिन सरकार ने उस एक्ट को अब बापस ले लिया है अब काला बाजारी के खिलाब कोई भी सरकार छापा नहीं मार पाएगी अब व्यपारियों के हाथ में है कि बे काला बाजारी कर सकते हैं पूरा मंतरी ने कहा कि आज आम नागरिक देश और परदीश का परिशान है कि पेट्रोल डीजल की कीमते लगतार बढ़ रही है जबकि कच्छे तेल की कीमते आज बहुत कम है लेकिन आम जनता की और से कोई सुद नहीं लिजा रही है देश में सरकार ऐसे कानून ला रही है जिससे महंगाई भी जीलनी पड़ रही है बेरोजगारी भी जीलनी पड़ रही है पैंशन नहीं मिलेगी वो भी जीलना पड़ेगा विकास का काम नहीं होगा तब भी जीलना पड़ेगा और यहां तक कि अब जनता बीरोद नहीं कर पाएगी क्योंकि उन्हें आंदोलन जीवी कहकर देश के लिए खत्रा बताया जाता है बाली ने कहा कि मैं बिहार सरकार का एक फर्मान पढ़ रहा था इसमें पहले बारत देश में होता था कि अगर कोई बात गलत लगे तो उसका विरोध किया जाता था लेकिन अब ऐसे कानून बनाये जा रहे हैं कि अगर आप बिरोध करेंगे तो आपका पासपोर्ट नहीं बनाया जाएगा नहीं इंफ्लाइनमेंट में नाम दर्स होगा इस तरह के फैसले बहुत गलत हैं और ये लोगों के उपर चुर्म है किसान तीन माह से अपनी मांगों को लेकर बिरोध कर रहा है लेकिन केंदर सरकार सुनने को तयार नहीं है सरकार का ये रविया ठीक नहीं है अंदोलन में कई किसानों की मौत हो गई लेकिन कोई सुनभाई नहीं की जा रही है सरकार को चाहिए कि इस मामले पर चर्चा करके समाधान करके इसे जल्द खतम करवाना चाहिए सरकार ने जो होडिंग एक्ट खतम किया है उससे अब देश में अमबानी और अडानी जैसे लोग ही राज करेंगे उन्होंने कहा कि East India Company को निकालने में हमारे बुजर्गों को बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ा लेकिन सरकार ऐसे कानून ला रही है जिसे देश में ऐसी कई East India Company आ जाएंगी जिसे निकालना नामुकिन होगा बाली ने कहा कि जब मैं मंतरी था तब हमारी सरकार ने स्कूलों के बच्चों के लिए फ्री बस देवा की सुबदा दी थी लेकिन सरकार ने ये फैसला चुपके से बापेस ले लिया है सरकार ने अपने कई रूट बंद कर दीए हैं कई जगा पर सिर्प HRTC की ही बस सुबदा थी लेकिन अब कई रूट बंद कर दी गए हैं जिसे आम जनता को नुक्सान हो रहा है पूरो मंतरी ने कहा कि सरकार बात कर रही है कि CM रत्यात्रा निकालने की बात कर रही है लेकिन सीएम की रथ्यात्रा का स्लोगन होना चाहिए बीरोजगारी भडाओ मेरे रख पर बैठ जाओ सरकार पहले जन्ता को बताए कि सरकार ने ऐसे क्या काम किये हैं कि बे रथ्यात्रा निकालेगी बाली ने टांडा अस्पताल की बिगडे हालातों पर कहा कि टांडा अस्पताल का निजी स्पतालों के साथ तालमिल है, जिससे टांडा में गरीब जंदा का इलाज मुश्किल होता चाह रहा है, कभी मशीने खराब हैं तो कभी डक्टर उपलत नहीं होते हैं ठंड में जब हम अपने कमरे में इट लगा के सो रहे हैं वो ठंड में सडक में सो रहे हैं छोटे बच्चे हैं लेडिस हैं और लोग हैं तो मुझे इस बात की बहुत बड़ी चिंता है कि ये जो अंदोलन है इसके ओपर चर्चा करके इसको खत्म कराना चाहिए और जो ये अ इसके ओपर पूरा काम हो ये चीज़ें जो हैं ये वड़ी भश्यक हैं और ये जो होडिंग एक्ट को सुमापत की है इसके ओपर सरकार द्वारा सोचे चर्चा करें इन चीजों को खत्म ना करें नहीं तो ये कंट्री में आवानी और डानी चलेंगे अब पहले इस इंडि कॉंपनी जाएंगी और अपने आप ही यहां पर ऐसा अपने ववस्ता बना दी है कि ववस्ता जो विलकुष विपारिक हो गई लोगतंतर जो है आज उसमें जो प्रीडम टू स्पीच है वह भी नहीं है वह लोग सोच के बोल रहे हैं कि क्या बोलें क्या ना बोलें पता न सुक्तों जो फ्री प्रेवलिंग है वो जो बंद हुई है उसके उपर यह मेरी थी यह आप किरपा करके इसको अच्छी तरह से हाइलाइट करें यह बड़ा अवश्य को जरूरी है मीडिया का भी अपना स्थान है और मीडिया भी उसमें बड़ा रोल अदा करेगा इसलिए अब का जन्यवादावब कोई स्वाल आपको सुना चाहें तो कांग्रा जिला में कॉंग्रस के बहुत सारे लोग मगया देली जिला परशत की कर्दूस और अब तो है यह हुआ कि हमारे ठारा लोग जीत के आई है मगर है कांगरस की विचात-दारा या के बहुत से लोग इ और उसका नितिज़े यह हुआ कि छे बोट क्रॉस हुए इनके तो चोबिस और 27 में को ज्यादा अंतर नहीं है यह बराबरी की एक तरीके की फाइट हुई है मैंने पहले भी मानना था इस वात को कि कोई सरकार हो तो थोड़ा बहुता आर्म ट्विस्टिंग जिलूर करती है तो इन्होंने आर्म ट्विस्टिंग से अपने कुछ लोगों को अपने पास रख करके कई दिन तक यह क्या उसल है तीपो लोग अना आप रपोर्ट चेक कर लोग कितने दिन तक विजायक और बाकी लोग और मंतरी वहां रहे तो आपको अपने आपी पता लग जाएगा कि लोग तंतर में यह एल्दी ट्रेंड नहीं है कॉंग्रस ने किसी को अपने पास ने रखता अपनी मर्जी से अपने अपने घरों में ते जहां पर उसके जो प्रॉस्वोटिंग होती है उससे पता लगता है कि यह हमारे छे लोगों को लेगे हुए थे जो बापीस जिनने अब तक नहीं हो सकती जब तक हम हैं चीन के ऊपर एलेक्शन ना लड़े लेक्शन सरकार कराई अब लोग लड़ने को त्यार है अब जनावचे ने जिला पर्शेदोर सुमीती क्यों नहीं अब यह सरकार का फैंसला होता है दा गोर्मेंट अब देविल डिसाइड वर्ट सोवर देविल डिसाइड वियर फुली पर पेटो